रामविलास पासवान के प्रथम पुण्यतिथि के सफलतम आयोजन के बाद हमारे साथ मौजूद हैं उनके पुत्र और सांसद चिराग पासवान, जो अभी आशीर्वाद यात्रा पर भी थे और उन्हें काफ़ी जनसमर्थन मिल रहा है बिहार में। और ये खासकर जब एलजेपी में दो फाड़ हो गया है। हमारे साथ मौजूद हैं चिराग पासवान जी। चिराग जी, अभी यूपी में चुनाव होने हैं, आपकी नज़र क्या यूपी पे है? किस तरीके की तैयारी चल रही है? क्या अभी प्रधानमंत्री जी का कल फ़ोन आया, क्या आप चाहेंगे कि बीजेपी के साथ भी कुछ तालमेल हो वहाँ पे?
देखिए, फ़िलहाल तो मेरी प्राथमिकता यस अपनी पार्टी को, अपने संगठन को मजबूत करने की है। और इसीलिए बिहार में भी जिस आशीर्वाद यात्रा पर मैं निकला हूँ, अक्सर मुझसे सवाल पूछा जाता है किसके साथ गठबंधन, क्या क्या नहीं। जैसा मैंने कहा, मेरी प्राथमिकता लोक जनशक्ति पार्टी अपने संगठन को मजबूत करने की है और इसी दिशा में उत्तर प्रदेश में भी आ, हम लोगों ने कार्यक्रमों की शुरुआत की है। अभी हाल फिलहाल के दिनों में गाज़ीपुर में, बनारस में, प्रयागराज में आ, मेरे कई कार्यक्रम हुए और उत्तर प्रदेश में भी हम लोग चाहते हैं, हमारे नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का एक बड़ा जनाधार उत्तर प्रदेश में भी रहा है और एक समय था जब हम लोग के वहाँ से सत्रह सत्रह विधायक लोक जनशक्ति पार्टी के होते थे, तो उसी को पुनः संजोने की कोशिश है मेरे द्वारा और उसी क्रम में हम लोग चाहते हैं कि आने वाला जो बिहार, जो यूपी का विधानसभा का चुनाव है, उसमें भी लोक जनशक्ति पार्टी चुनाव लड़े। अब गठबंधन के स्वरूप में हम लोग चुनाव लड़ेंगे या गठबंधन का स्वरूप क्या होगा, ये आने वाले दिनों में मुझे लगता है तय किया जाएगा। बट फिलहाल संगठन के माध्यम से और कार्यक्रमों के माध्यम से चुनाव की तैयारी हम लोगों ने शुरू कर दी है।
क्या आप कोई पहल करना चाहेंगे कि ये मैसेज देना चाहेंगे कि बीजेपी को बताना चाहेंगे या अमित शाह जी को या प्रधानमंत्री जी को कि आपसे गलती हो गई, लोजपा हमारी है, जनाधार मेरे पास है लोजपा का, आप हमसे गठबंधन कीजिए उत्तर प्रदेश में?
नहीं भाई, मुझे किसी को कुछ नहीं बताना है, कुछ नहीं जताना है। ये मेरी अपनी लड़ाई है, आ, मेरी किसी और से कोई नाराज़गी नहीं है। मुझसे कई बार सवाल पूछा जाता है कि भाई इन्होंने आपका साथ नहीं दिया उससे आप नाराज़ हैं, या जिन्होंने आपकी पार्टी को तोड़ा उससे आप नाराज़ हैं। मेरे परिवार के लोग अगर मेरे साथ होते तो शायद ही मुझे कोई और तोड़ पाता। तो जब अपनों ने ही धोखा दे दिया तो मैं किसी दूसरे से नाराज़गी रखकर या किसी दूसरे को कुछ जताकर मैं क्या ही कर लूँगा। तो इसीलिए किसी और को जताने का कुछ नहीं, बट हाँ, अपनी ताकत को और बढ़ाना है, अपनी पार्टी को और मजबूत करना है। और मुझे खुशी है इस बात की भाई कि जिस तरीके से मुझे इस आशीर्वाद यात्रा में लोगों का जन समर्थन मिल रहा है, मतलब मेरे लिए भी ये एक अभूतपूर्व रहा। इससे पहले हम लोग बिहार बचाओ यात्रा पर, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट यात्रा पर पिछले साल ही मैं निकला था, पर उसमें और इसमें जो फ़र्क मुझे देखने को मिल रहा है वो ज़मीन आसमान का है। और ख़ास तौर पर जिस उत्साह के साथ लोग, युवा और महिलाएं, इतनी बड़ी तादाद में मैंने महिलाओं को कभी इस तरीके से बाहर आते हुए मैंने नहीं देखा था। वो जैसे बाहर आती हैं, मुझे गले लगाकर उनकी आंखें नम होती हैं, मुझे आशीर्वाद देती हैं।
ये तमाम चीज़ें मेरे मनोबल को बढ़ाता है और जैसा मैंने कहा ये मेरी लड़ाई है, अपने आप को और मजबूत कर कर इस लड़ाई को जीतूंगा।
तो प्रधानमंत्री के अब हनुमान आप नहीं रहे, इसका मतलब अब अब क्या आप उनसे दूरी बना के रखेंगे? मैं बार बार पूछ रहा हूँ, आप बोल रहे हैं कि मुझे कोई किसी से दोस्ती नहीं करनी है।
भाई आ, मैंने गठबंधन के रूप में मैंने इस बात को कहा था कि अभी मैं किसी अलायंसेस के बारे में मैं नहीं सोच रहा। जहाँ तक रही बात प्रधानमंत्री जी की, भाई एक बात मैं ज़रूर मैं स्पष्ट तौर पे कहूँगा, ये राम हनुमान ये बहुत बार इसको व्यंग के तौर पर, तंज के तौर पर इसको लिया जाता है। आप मुझे बताइए ना कि मैं एक ऐसे व्यक्ति को जो दिन रात मेरे साथ उस वक्त खड़ा रहा जब मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, मैं बात कर रहा हूँ जब मेरे पिता अस्पताल में थे, उस वक्त जो व्यक्ति आज जब मुख्यमंत्री कहते हैं भाई कि उन, उनको तो उस वक्त पता भी नहीं था कि मेरे नेता अस्पताल में है, वो उस वक्त उनको ताने दे रहे थे कि जाके पूछे रामविलास जी से, जब मेरे नेता उस वक्त वेंटिलेटर पे थे उस वक्त वो कह रहे थे कि जाके उनसे पूछे कि क्या वो अपने दो विधायकों के समर्थन से ही राज्यसभा चले गए थे। उस वक्त कोई एक व्यक्ति जो मेरे साथ, मेरे परिवार के साथ दिन रात खड़ा खड़ा रहा, वो मौजूदा प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं। दिन रात मुझे फ़ोन करते थे, दिन में दो बार उनके फ़ोन आते थे, तो मैं कैसे भूल जाऊं ये सारी बातें। तो इसीलिए उनके प्रति वो जो आदर सम्मान है वो हमेशा था, हमेशा है, हमेशा रहेगा, irrespective of the alliances, irrespective of the कि गठबंधन का स्वरूप क्या रहेगा नहीं रहेगा। बट जहाँ तक रही बात गठबंधन की, आ, मुझे लगता है कि अभी इस बारे में मैं कुछ नहीं सोच रहा हूँ। फिलहाल अपनी पार्टी को, अपने संगठन को मजबूत कर रहा हूँ।
दूसरी बात, कल के जो कार्यक्रम हुए उसमें हमने ये देखा कि बीजेपी के सारे नेता आए, जेडीयू का कोई नहीं आया, जबकि जेडीयू और बीजेपी की मिली भगत से आपकी पार्टी को तोड़ा गया। लोकसभा स्पीकर से रात का वक्त मिला, तो बीजे बिना बीजेपी के तो हुआ नहीं, बिना प्रधानमंत्री और अमित शाह के तो ये सब हुआ नहीं होगा, ये आप भी मानते हैं। कल अचानक से हृदय परिवर्तन होता है, प्रधानमंत्री जी का फोन आता है, आपको चिट्ठी लिखी जाती है, संदेश दिया जाता है और उसके बाद अचानक से सारे बीजेपी के नेता इस कार्यक्रम में शामिल होते हैं। तो ये दर्शाता है कि बीजेपी आपको ऑलिव ब्रांच भेजने की कोशिश कर रही है और जेडीयू को एक मैसेज देने की कोशिश कर रही है। इसे आप किस रूप में लेते हैं?
भाई मैंने इतना मैंने अध्ययन किया ही नहीं था, इतना मैंने सोचा ही नहीं था जितने विस्तार से आपने इस बात को मेरे सामने रखा। मिली भगत थी नहीं, आ, मैं उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, बट हाँ मैं इतना ज़रूर मानता हूं कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती। जनता दल यूनाइटेड के नेताओं का ज़रूर इसमें भूमिका थी, क्योंकि मेरे परिवार के जो सदस्य अलग हुए उन्होंने खुद अपने, और मुझे लगता है शायद आप ही के चैनल पर उन्होंने इस बात को बोला भी है कि किस तरीके से जिन लोगों ने उनको तोड़ा और मुख्यमंत्री जी की पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उसमें उनकी पार्टी को और परिवार को तोड़ने में उनकी क्या भूमिका रही। तो जो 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 प्रत्यक्ष के तौर पर प्रमाण के साथ मेरे सामने है उस पर मैं विश्वास ज़रूर करता हूँ। इसमें बीजेपी की कितनी भूमिका थी, नहीं थी, ए, ना मैं उस तरफ ध्यान केंद्रित कर रहा हूँ और ना मुझे इस बात से फ़र्क पड़ता है। जो होना था सो हो गया। अगर मैं बीती बातों को ही याद करता रहूँगा तो मैं आगे कभी नहीं बढ़ पाऊँगा। इसलिए तमाम उन बातों को भूलकर और इसीलिए उन तमाम बातों को भूलकर मुख्यमंत्री जी को भी इस आयोजन के लिए मैंने आमंत्रित करने का निरंतरता में प्रयास किया। भाई, जिसने मेरे परिवार को तोड़ा, जिन्होंने मेरी पार्टी को तोड़ा, मैं तमाम उन बातों को भूलकर मैं उनको इस आयोजन में आमंत्रित करने का मैंने प्रयास किया। क्यों? क्योंकि मेरे प्रदेश के मुख्यमंत्री एक बिहारी होने के नाते मेरे मुख्यमंत्री वही हैं। मैंने वो तक मैंने प्रयास किया। तो इसीलिए मैं बीती बातों पर मैं बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं केंद्रित करूंगा। बट हाँ, कल भाजपा के तमाम वरिष्ठ नेता आए, मैं प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करूंगा जो खूबसूरत संदेश प्रधानमंत्री जी ने भेजा, राष्ट्रपति महोदय जी ने बहुत खूबसूरत, महामहिम राष्ट्रपति जी ने उनका संदेश आया, स्पीकर साहब का बहुत खूबसूरत संदेश आया, लोकसभा के अध्यक्ष आदरणीय ओम बिरला जी उनका संदेश आया, सोनिया गांधी जी ने बहुत खूबसूरत,
स्पीकर साहब का नाम लेकर आप मुस्कुरा रहे हैं।
क्योंकि आपने जिस तरीके से उनका जिक्र किया अपना प्रश्न पूछते हुए, इसलिए मैंने कहा कि मुझे नहीं पता कि किसने,
तो उन्होंने तो आपके साथ नाइंसाफी की उस समय, आपके नजरिए से, मैं अपने हवाले से नहीं बोल
भाई मैं बार नहीं नहीं भाई मैं बार बार मैं कहूँगा, ना इंसाफ़ी मेरे घर वालों ने की, मेरे अपने नहीं करते तो कोई दूसरा नहीं कर पाता। इसीलिए मैं किसी दूसरे के ऊपर ये आरोप नहीं लगा रहा, किसी दूसरे को मैं जिम्मेदार नहीं ठहरा रहा, मेरे अपने नहीं करते तो कोई और नहीं कर पाता।
तो आगे क्या होगा? मतलब आप चाहेंगे कि जेडीयू को छोड़कर बीजेपी के पास, बीजेपी आपको अपना ले?
मैं अभी ऐसा कुछ नहीं चाहता कि कोई मुझे
तब तो कल आए नित्यानंद राय जी से आपके काफी करीबी संबंध रहे हैं, चुनाव के चुनाव के समय भी आपसे काफी संपर्क में रहते थे।
जी जी उनसे पारिवारिक संबंध रहे। देखिए, मैं अभी किसके साथ जाता हूँ, जाना है नहीं जाना है, क्या है क्या नहीं, मैं अभी जैसा मैंने कहा मेरी प्राथमिकता वो नहीं है। मेरी प्राथमिकता मेरी ये आशीर्वाद यात्रा है, इसके माध्यम से संगठन को मजबूत करना है, सिर्फ मेरा ध्यान उसी पे केंद्रित है।
तो ये जेडीयू की तरफ से चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार को आपने आमंत्रित करने की कोशिश की, क्या कोई रिस्पांस नहीं आया? और ये मैसेज क्या गया कि जब वो नहीं आए तो?
भाई मुझे नहीं पता कि मैसेज क्या गया, बट हाँ इतना ज़रूर मुझे पता है कि आपने मेरे नेता को अपमानित करने का आपने काम किया, और ये पहली बार नहीं किया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की एक परंपरा रही है, एक वर्किंग स्टाइल रहा है। 2005 में भी जब दो दो बार चुनाव हुए उस वक्त भी हमारी पार्टी को तोड़कर हमारे नेता को उन्होंने नीचे दिखाने का काम किया। दलित महादलित का गठन ही उन्होंने हमारे नेता की कहीं ना कहीं राजनीति को समाप्त करने का प्रयास के तौर पर उन्होंने इस कदम को उठाया। अभी हाल फिलहाल के दिनों तक जब हमारे नेता अस्पताल में एडमिट थे, उस वक्त जब पत्रकार के साथियों ने ही उनसे पूछा, जब एक तरफ देश के राष्ट्रपति उस वक्त फ़ोन कर कर मुझसे मेरे परिवार से पिताजी का हालचाल पूछ रहे थे, उस वक्त ये मीडिया को कह रहे थे कि अच्छा हमको नहीं मालूम कि वो अस्पताल में है। और जब आपको मालूम भी चला तो उसके बाद आपने क्या किया? एक दिन वो आए अस्पताल में उनको देखने, एक बार नहीं आए। जब वो वेंटिलेटर पे थे तो उस वक्त ये बयान दे रहे थे कि जाके पूछिए रामविलास जी से कि क्या वो अपने दो विधायकों से ही राज्यसभा चले गए हैं क्या? तो दे गए मेरे नेता उनको अपनी राज्यसभा की भी सीट वापस बनाए, जिनको भी बनाना उनको राज्यसभा का। तो मुख्यमंत्री जी आ, आ, सिर्फ चिराग पासवान से आ, से दुश्मनी करते हैं, उसके लिए आप जो एक बेसिक शिष्टाचार है, आप उसको भूल जाएं, ये आपको शोभा नहीं देता। आपके पद की एक अपनी गरिमा है, आपका उत्तरदायित्व बनता है, आपका कर्तव्य बनता है कि सुख दुख की घड़ी में हर बिहारी के साथ आप खड़े हो। मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं कोई नेता हूं इसलिए।
मतलब आप कहने का मतलब कि नीतीश कुमार से आप इसलिए नाराज हैं क्योंकि उन्होंने आपके पिता की बेइज्जती की।
नहीं नहीं भाई, मैं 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 उनसे इसलिए नाराज़ नहीं हूँ, वो मुझसे नाराज़ हैं, इसलिए उन्होंने मेरे नेता की बेइज्जती।
आपकी नाराजगी का कारण क्या है?
भाई मैं उनकी नीतियों का विरोध करता हूँ, मैं उनसे नाराज़ नहीं हूँ। मैंने हमेशा इस बात को कहा है कि अगर आज भी मुख्यमंत्री अगर मेरे सामने होंगे, जो कि अब पता नहीं कब संभव होगा, सपना ही लगता है क्योंकि वो आते नहीं, मिलते नहीं, बात नहीं करते, तो अगर वो कभी होंगे मैं उनका पाँव छूकर मैं उनका सम्मान करूंगा। मेरे नेता के समकक्ष वो रहे हैं, मुझसे उम्र में भाई वो बहुत बड़े हैं, मेरा उत्तरदायित्व बनता है कि मैं उनको वो आदर दूं, वो सम्मान दूं, बट उनकी नीतियों का मैं विरोधी हूं, मैं विरोध करता हूं। मैं नहीं मानता कि भैया बिहार में सात निश्चय से बिहार का विकास हो सकता है, नली गली बनाने से बिहार का विकास नहीं होगा। जब तक आप बेरोजगारों के हाथ में रोजगार नहीं देंगे आप बिहार का विकास नहीं करेंगे, जब तक आप घूसखोरी नहीं खत्म करेंगे, भ्रष्टाचार नहीं खत्म करेंगे, बिहार का विकास नहीं होगा। और इसीलिए मैं, मेरा जो विजन डॉक्यूमेंट है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, मैं उस पर विश्वास रखता हूँ। और मैं मानता हूँ कि आपकी नीतियाँ पूरी तरीके से गलत है, आपकी नीतियों की वजह से बिहार बद से बदतर हालात में गया है, मैं उसका विरोध करता हूं। बट अगर उस विरोध को आप व्यक्तिगत मानते हैं, देखिए मतभेद हर किसी के होते हैं, मतभेद नहीं होने चाहिए, बट उन्होंने इस मतभेद को मनभेद में क्यों बदल दिया मेरी समझ के परे है।
नहीं तो आप बोलते हैं नीतियों से विरोध है, लेकिन आप चुनाव के समय आप ये कहते थे कि नीतीश कुमार भ्रष्टाचारी है, मैं उसे जेल भेजूंगा।
उसे नहीं, उन्हें पहले तो। और क्या कहते हैं भाई, अगर किसी ने अगर
क्या सच में आप मानते हैं कि नीतीश कुमार भ्रष्टाचारी है?
भाई आप मुझे बताइए, अगर उनकी नाक के नीचे अगर भ्रष्टाचार हो रहा है, कौन नहीं जान रहा कि भैया सात निश्चय में कोई भी योजना आप उठाकर देख लीजिए, क्या उसमें भ्रष्टाचार नहीं हो रहा? बिहार के एक आम गांव में रहने वाले एक आम आदमी को पता है कि भैया बिहार में कितना भ्रष्टाचार हो रहा है, बिना घूस लिए हुए। और भाई ये मुझसे मत पूछिएगा ये सवाल, आप आम जनता के बीच चले जाइए, कैंडिडली आप कैमरा सामने रखें और उनसे पूछे कि भैया घूस दिए हुए बिना तुम्हारा कोई काम होता है क्या?
नहीं नहीं, मैंने पूछा कि नीतीश कुमार भ्रष्टाचारी हैं या उनके अधिकारी भ्रष्टाचारी हैं?
तो भाई नहीं, प्रदेश का जो मुखिया मुखिया है, जो प्रदेश का मुख्यमंत्री है, क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती? अगर आपके नीचे भ्रष्टाचार हो रहा है और आपका संरक्षण उसमें प्राप्त है, आप मुझे बताइए कौन नहीं जानता कि बिहार में शराबबंदी कितनी विफल है? आज की तारीख में शराबबंदी भाई मिलना तो वो अलग बात है, फोन कर दीजिए होम डिलीवरी हो रही है। क्या ये मुख्यमंत्री को नहीं पता होगा?
ये आपको कैसे पता चला?
भाई आप किसी भी गांव में चले जाइए, हर व्यक्ति आपको बोलेगा, जैसे ही आप बोलेंगे क्या बिहार में शराबबंदी सफल है, सब बोलेगा भैया अब तो होम डिलीवरी हो रही है उसकी।
लेने वाले लोग बताते हैं क्या?
भाई अब हमको नहीं पता कि वो लेते हैं कि नहीं लेते हैं, बट लोग ज़रूर बताते हैं। तो जो लोग ये बात बताते हैं, तो क्या ये बात मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को नहीं पता होगी? और जब आपको पता है और उसके बाद आप इस पर खामोश हैं, तो कहीं ना कहीं आप संरक्षण दे रहे हैं ना इन अपराधों को, और आप संरक्षण दे रहे हैं तो आप फिर आप उसमें लिप्त हैं।
मेरा आखिरी सवाल ये है कि आपके चाचा जो पशुपति पारस जी हैं, वो कहते हैं कि आपने उनको इसी घर में बुला के बेइज्जत किया, बोला पार्टी से निकाल दूंगा, जबरन रामविलास जी को और उनको अध्यक्ष पद से हटाया, प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष से।
आ, ये खैर बात उठेगी तो बहुत ज़्यादा लंबी जाएगी। मैं उनके हर एक आरोप का जवाब मैं भी दे सकता हूँ, बट उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मेरी मदर ने इन तमाम बातों का जिक्र किया, क्योंकि जिस जिस घटना की वो बात कर रहे हैं उसकी साक्षी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से आ, मेरे नेता की अर्धांगिनी होने के नाते कई बातें उनको मालूम है, उनकी जानकारी में है। उन तमाम बातों का लिखित जवाब उन्होंने चाचा जी को उन्होंने लिखा था और वो पत्र उन्होंने उनके घर पे भी भिजवाया था, पर उस पत्र को उन्होंने लेने से साफ मना कर दिया। उन्होंने उस पत्र को देखा भी नहीं, लिखा भी नहीं, जिसमें उन्होंने तमाम इन बातों का जिक्र किया था। सबसे पहली बात भाई, आप भी जानकार हैं और मुझे लगता है शायद उस वक्त आप भी आसपास ही थे जब ये पूरा घटना चक्र घट रहा था। उनको प्रदेश अध्यक्ष से हटाने की बात, उस वक्त हमारे नेता आदरणीय रामविलास पासवान जी राष्ट्रीय अध्यक्ष थे और ये राष्ट्रीय अध्यक्ष का अधिकार क्षेत्र होता है कि वो किसको प्रदेश अध्यक्ष बनाए नहीं हटाए। तो मैंने उनको नहीं हटाया, उनके भाई जिनको भगवान कहते हैं उन्होंने उनको प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाया, वो उनको हटाकर गए थे। और उसके पीछे उनकी सोच थी, हमारे नेता की सोच थी, वो चाहते थे कि अगली पीढ़ी उनके रहते रहते ही स्थापित हो जाए और उन्होंने किसी और हटा के किसी और को नहीं बनाया, प्रिंस को ही बनाया। क्या उनको प्रिंस से भी अब उनको दिक्कत है? प्रिंस ही प्रदेश अध्यक्ष बनाना, अगर उनकी जगह अगर उनका अपना बेटा अगर बनता तो क्या वो तब भी इसी तरीके का एतराज दिखाते? भाई किस बात की नाराजगी? और जिस बात का वो जिक्र कर रहे हैं कि भैया मैंने पार्टी से उनको हटाने की बात की, ये क्या वो क्या, आप मुझे बताएं तो किस दिन की आप ये बात कर रहे हैं? क्या हुआ, क्यों क्यों उस दिन ये सारी बातें कही गई, किसने बोली आपको ये सारी बातें? ये जो मनगढ़ंत पूरी बात उन्होंने जनता के सामने रखी है, तमाम इन बातों को विस्तार में, और कभी अगर वो पत्र अगर साझा होगा या अगर मम्मी चाहेंगी अगर वो साझा करेंगी तो मैं
मैंने उनसे ये सवाल भी किया था उस इंटरव्यू में, ये भी पूछा कि आपके पास प्रमाण क्या है। अगर मान लीजिए मैं चिराग से पूछता हूँ, अगर वो बोलते हैं झूठ है तो आप, तो उन्होंने कहा कि प्रमाण नहीं है, उनसे आप पूछिएगा।
तो भाई ऐसे तो कुछ भी कह सकते हैं ना, तो ऐसे तो कुछ भी कह सकते हैं, कल को मुझ पर कोई और बड़ा संगीन आरोप लगा देंगे।
मैंने उनसे बोला था।
तो प्रमाणित करें, मेरे पास तो इस बात का प्रमाण है ना, आप प्रदेश अध्यक्ष वाली बात करते हैं, मैं प्रमाणित करता हूँ कि भैया उसमें जो प्रिंस को जो लेटर मिला उसमें हमारे नेता के हस्ताक्षर किए हुए हैं, तो मैंने कैसे आपको हटाया? तो मैं तो आपको हर बात का प्रमाण दे रहा हूँ, आप मुझे बताइए ना कि प्रमाणित कीजिए कि क्या हुआ था, कैसे हुआ।
सोलह अक्टूबर की बात की अभी जिक्र कर रहे थे, जिसमें उन्होंने मुझे इंटरव्यू में कहा था कि नीतीश कुमार की तारीफ की थी, जिससे आप आहत हुए थे और उनको कहा था कि मैं आपको पार्टी से निकाल दूंगा छह साल।
अच्छा, अगर आप अगर वो अगर इस घटना का जिक्र कर रहे हैं तो उसको भी मैं बता दूं, बट बहरहाल खैर मुझे नहीं लगता कि अब वो समय है कि हम लोग इतनी पुरानी बातों को इतने विस्तार में हम लोग चर्चा करें, बट अगर वो उस बात का भी अगर वो जिक्र कर रहे हैं तो हाँ यकीनन उस दिन मैं इस बात से मैं आहत था, क्योंकि एक तरफ आ, मेरे पिताजी का निधन हुआ था, मैं क्रिया के कार्यक्रमों में लगा हुआ था, वो एक ऐसा समय होता है जब मुखाग्नि देने वाला लड़का घर से बाहर नहीं निकल सकता, तो मैं घर पर ही रह के जितना मैं कर पा रहा था मैं करने का प्रयास कर रहा था। ऐसे में उनका एक बयान जो कि कहीं ना कहीं जिससे पार्टी को उसका नुकसान भी हुआ, अगर भाई आ, आ, पार्टी का अगर इतना बड़ा नेता एक ऐसे व्यक्ति के पक्ष में बयान देता है जिसके विरोध में आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं और कुछ दिनों के बाद ही चुनाव है, पहले चरण का तो नामांकन भी तब तक हो चुका था। उस वक्त जब चुनाव जब सर पर है उस वक्त आप ऐसा बयान देते हैं, तो उस वक्त ज़रूर मैंने उनको ये बात ज़रूर कही थी कि चाचा जी आप अगर इस तरीके की बातें करते हैं तो दूसरे लोग आके मुझसे कहते हैं, वो लोग मुझसे पूछते हैं कि अगर भैया हम लोग ऐसा बयान देते तो आप हम लोग के ऊपर कार्रवाई करते हैं। चाचा जी ऐसी बातें कर रहे हैं क्योंकि लोग आक्रोशित थे उस वक्त भी उनसे कि आप इस तरीके का बयान कैसे दे सकते हैं, और वो भी नीतीश कुमार जी के समर्थन में जिन्होंने अभी महीना भर नहीं बीता हमारे नेता को अपमानित करने के लिए कि अरे दो विधायक के साथ जो सांसद बन गए हैं राज्यसभा के, अरे वो अस्पताल में हैं हमको नहीं मालूम, जो कदम कदम पर उनको अपमानित कर रहे हैं, अभी तक उनको, आज भी उन्हीं के कोटे से मंत्री बने हुए हैं ना। भाई मैं भी तो जानना चाहूँगा कि अगर आप जिनको अपना भगवान कहते हैं, जिस भाई की बात आप करते हैं, हमारे आप ही के मुख्यमंत्री ने आपके जिनके कोटे से आप मंत्री बने हुए हैं, उन्होंने तो कल आकर उनको श्रद्धांजलि तक देना ज़रूरी नहीं समझा, और आप बोल रहे हैं कि वो हमारे भगवान हैं और आपके भगवान को जो श्रद्धांजलि नहीं दे रहा उनके कोटे से आप मंत्री बने हुए हैं, ये कैसी बातें हुई?
क्या आप सुलह कर सकते हैं उनसे? फिर कोई सुलह की गुंजाइश है या आप आगे बढ़ चुके हैं अब, या आप उनको बैगेज मानते हैं कि गुड रिटर्न्स?
भाई मैं कोई नहीं होता भाई मैं कोई नहीं होता सुलह करने वाला। मैंने अपनी तरफ से प्रयास किया, कल सबको आमंत्रित मैंने किया, बट उसमें मेरे भाई नहीं आए, परिवार के कई और सदस्य नहीं आए, चाची वगैरह कोई नहीं आया, चाचा जी ज़रूर आए थे। आ, ये पहल मैं नहीं कर सकता, बड़े वो हैं, वो तो जो कहेंगे छोटा होने के नाते मैं उसको मानूंगा।
आप चाहते हैं कि पहल हो?
भाई जैसा मैंने कहा, अब मेरा ध्यान पूरी तरीके से, मैं बहुत समय उलझा रहा हूँ इन सब चीज़ों में, अब मेरा ध्यान केंद्रित है अपनी पार्टी को आगे लेकर जाने पर, अपने नेता के बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के सपने को पूरा करने में, सिर्फ वो मेरी प्राथमिकता है।